कि अच्छों आज हम लोग एक नया चैप्टर पढ़ेंगे और इस चैप्टर का नाम जैसे देखें उपर लिखा हुआ है अगर आप देखें तो जो एक्जाम के अंदर सवाल आते हैं या आप समझें कि कोई ऐसा सवाल नहीं है जिसके अंदर Newton के law का इस्तेमाल नहीं होता है अगर आप आप्टिक्स को हटा दें तो physics की हर ब्रांच में Newton का law इस्तेमाल होता है कभी वो force के form में अपने आपको दिखाता है कभी वो energy के form में दिखाता है अपने आपको होता इसमें यह हैं कि Newton के laws of motion को लोग हलके में लेते हैं, हलके में यू लेते हैं, कि जैसे बच्पने से सुनते आए हैं, आप सब को अभी मैं पूछू हूंगे, जो भी लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हूंगे, वो सारे लोग, अगर किसी से भी मैं पूछू कि मैं Newton के laws क जाहें, बदा हो, तो फटा-फट गुना देंगे, पहला law of inertia, चल रही है, बोडी तो चलती रहेगी, रुख गई तो रुखती रहेगी, दूसरा यह है कि F बराबर MA, F बराबर DP, VDT, तीसरा action reaction का law, तो यह सब को पता रहता है, सब को पता रहता है, तो लोग Newton के law को बहु यह नियम क्या है, यह तो बहुत ही साधना से नियम है, इनके अंदर को यह ऐसी देखने में बिशेश बात नहीं लगी है, जिकिन जैसे जैसे आप इसके अंदर जाते जाओगे, समझते जाओगे, वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि यह तो बहुत ही गहरी बात Newton ने कहती, अरे इतना नाम है यार Newton का, Newton का इतना ज़्यादा नाम जो है, इसलिए तो है कि Newton ने अपने laws की मदद से एक तरह से पूरा कहते हैं कि physics की पुरी branch खड़ी कर दी, पूरा mechanics खड़ा कर दी है, in fact, wave में भी इस्तेमाल होता है, इसका heat में भी इस्तेमाल होता है, even modern physics तक में भी energy के जो concept होते हैं, momentum के concept होते हैं, वो सबाते हैं, जैसे आप electrostatics पढ़ोगे तो उसके अंदर एक नया force आजाएगा, electrostatic force, magnetism पढ़ोगे एक नया force आजाएगा, magnetic force तो हायर जगा ही force है, और Newton के law ने किया क्या था, Newton के law ने force को define किया था, कैसे, पहला और तीसरा नियम तो force का value बदाता है, तो Newton के laws जो हैं, वो दिखने में साधारन हैं, लेकिन इनके जो इस्तेमाल हैं, वो आसाधारन हैं, इन फैक्ट अगर आप ऐसे समझें, कि life के अंदर जो भी जो बहुत ही चीज़ें extraordinary होती हैं, वो देखने में बड़ी simple लगती हैं, जैसे एक समझाने के लिए मैं बता रहा हूं, कि ये कहा जाता है कि हमें truthful होना चाहिए, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, ये बात बड़ी साधारन सी बात है, लेकिन अगर आप इसको अपने जीवन में उतारों तो आप गांधी बन जाओगे, सिर्फ इतनी सी बात है कि हमें सचा होना चाह सब बताते हैं, सब बताते हैं, बात सिंपल सी है, वन मस्त दूदा हाड़ वक, ठीक है, लेकिन अगर उसको आप अपने जीवन में उतार लो, अपने अंदर ले आओ उसको, तो आपको पता चलता है कि ये कितनी बड़ी बात है, उसी तरह से न्यूटन के नियम है, देखने हैं, बहुत लेट पैदा हुआ, अगर उस टाइम पैदा हुआ होता तो ये नियम तो महीं देदेता, फिर, जब मैं टीचर बना, जब मैं न्यूटन के नियम को पढ़ाना शुरू किया, काम करना शुरू किया, इस पे रिसर्च करना किया, तो मुझे पता लगा, यार ये बहुत ही गहरे नियम है बहुत जादा ही मतलब नेचर की जो जैसे करते हैं जो प्रकृति के अंदर जितने च्छी पेवे नियम है जादा तर इस न्यूटन के डिमों से ढूड़े जा सकते हैं तो न्यूटन के लॉज जो हैं उनको पहली बात इतना मेरा बोलने का परपस यह गिना हलके में लेना है इनको बहुत गहराई से समझने कोशिश करनी है और न्यूटन के जो लॉज है वहाँ आप फोर्स के बारे में बताते हैं फोर्स जो है उसको डिफाइन करते हैं कि जो सबसे बढ़िया डेफिनिशन है वो यह यह कि फोर्स एक पुश या पुल होता है जो किसी भी ऑपजेट की स्टेट अफ मोशन को या तो बदल देता है या बदलने का प्रयास करता है कोशिश करता है एक ऐसा पुश या पुल है जैसे माल लिजे कि यह एक यहां पर इक जैसे चौक है दिख रहे होगी आपको या चलिए में दूसरा कोई अब जिए यह दस्टर है इस तर है मैंने इसके पर फोर्स लघाया तो फोस लगाने के बाद यह चलने लगा तो ये फोर्स जो होता है जो किसि भी बादी के स्टेट ऑफ मॉशन को या तो बदल देता या बदलने की कोशिश करता है जैसे ये board है इस पे अगर मैं push-y pull लगाऊंगा तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला ये वैसे का वैसे रह जाएगा इस पे कोई फरक नहीं पढ़ेगा या दिवार तो आपको दिख नहीं रोगी अगर मैं इस दिवार के उपर push-y pull करूँगा तो दिवार भी रुकी रहेगी तो force एक ऐसा isn't है एक ऐसा जरिया है एक ऐसा mechanism है जिसकी मदद से हम किसी भी object के state of motion को बदल सकते हैं या बदलने की कोशिश कर सकते हैं कोशिश भी force ही है ऐसा कई बार होता है कि हम कोशिश करते हैं लेकिन वो body move नहीं करती ठीक है तो force के बारे में force को मैं define करने जाना हूँ फिर हम दो mutants law पर देर देर कर गाएंगे force is a push or pull force is a push or pull which changes or force is a push or pull which changes or tries to change the force is a push or pull which changes or tries to change the state of motion force is a push or pull which changes or tries to change the state of motion of an object force1 push or pull, खका या किजाओ जो किसी body के state of motion, और आ प्जैजर का ईच्थ कर सकता है किसी object का shape change कर सकता है उसकी size change कर सकता है उसका orientation अर्टर, और ज़न कर सकता है कोई भी अगर घटना होरी मेरे उपर एक लाइट बीम भी आके गिरेगी न तो लाइट बीम भी मेरे उपर टू आई है वाई सी के बराबर फोर्स लगा रही होगी जहां आई जो इंटेंसिटी है ए मेरा एरिया है और सी लाइट की विलस्टी कोई भी घटना अगर आप अगर आप सोचना तो हर इवेंट के अंदर फोर्स का इंवाल्मेंट होगा हर घटना दुनिया में इस दुनिया में जो कुछ हो रहा है जो कुछ नहीं हो रहा है जो कुछ हो सकता है जो कुछ होने की संभावना है जो कुछ नहीं होने की संभावना है हर चीज के लिए जिम इस दुनिया में चार तरह के फंडमेंटल पर्से बताए गए यह जो दुनिया है इसके अंदर चार तरह के fundamental forces बताए गए और बाकि जितने भी forces हैं सब उनी forces से मिल जूल करके बने रहें यह चार fundamental forces कौन-कौन से हैं gravitational force जो हमारे syllabus में है इस पर हम बहुत detail में चर्चा करेंगे पाथ सेच्छा लेक्षर electromagnetic force electromagnetic force पूरा आपका 12th class में electromagnetic force ही है फिर उसके बाद आता है modern फिजिस के नदर nuclear force आता है फिर उसके बाद उसके नदर आता है वीक nuclear force तो चार तरह के fundamental forces बनाए गए हैं और यह चारो fundamental forces हैं वो चारो fundamental forces मैं एक-एक करके take up करूंगा सिर्फ थोड़ा बारा पांच-बच मेंटिन सब के सबसे पहले मैं यह बात करूंगा तो सबसे पहले मैं यह बात बता रहा हूं चार तरह के fundamental forces होते हैं four fundamental forces four fundamental forces four fundamental forces चार fundamental forces होते हैं पहला जो होता है वो gravitational force होता है आप सभी लोग जानते हैं अब इसके बारे में थोड़ी बात करूंगा ऐसा नहीं कि बात नहीं करूंगा मैं बात तो करूंगा इसके बारे में ठीक पांच मिनट ही सब ग्रेविटेशनल फोर्स दूसरा इसके अंदर आता है electromagnetic electromagnetic force gravitational force दूसरा electromagnetic force तीसरा nuclear force nuclear force चौथा weak nuclear force यह चार तरह की fundamental forces होते हैं बाकी दुनिया में जितने भी forces हैं वो सब इनी के permutation combination है permutation combination को मतलब होता इनी से जोड़ घड़ा के बाकी यही चार हैं जैसे कह सकते ना कि चार color है ऐसे तो color बहुत सारे होते हैं लेकिन हम लोग ऐसे बोलते हैं चार रंग हैं बाकी सारे रंग इनी से मिला जुला के बने हुएं तो कुछ इसी तरह से आप समझें कि चार अब थोड़ी सी बात में gravitational force के बारे में करूंगा कि gravitational force पहला जो है gravitational force कि बड़ी कहानी एं gravitational force की जो मैं gravitation आपको पढ़ाऊंगा तब वहां पर इसकी कहानी की चर्चा करूंगा फिलाल अभी हम लोग फोर्स समझना चाह रहे हैं बहुत ज्यादा gravitational force में नहीं जाएंगे तो gravitational force के अंदर यह आता है कि जैसे मालेजे के point mass M1 है और point mass M2 है और इनके बीच की दूरी हार है तो इनके बीच लगने वाला जो gravitational force होता है F यह बड़ाबर होता है G M1 M2 upon R square है कोई भी दो masses है मालेजे point masses M1 और M2 है और इनके बीच की distance R है तो इनके बीच लगने वाला जो gravitational force होता है वो 6.7 into 10 rest to the power of minus 11 SI unit में मैं unit देता हूं Newton per meter square upon kilogram square तो अब यह जो force आएगा अगर हम इसके बारे में बात करें तो चुकि G की value बहुत कम होती है तो जो यह force आता है यह भी बहुत कम आता है तो हम ऐसा कहते हैं कि यह nature का weakest non force है सबसे कम जोर फोर्स है सबसे कम जोर इसले कहा जाता है क्योंकि G की value बहुत कम आती है अगर आप एक किलो का मास ले लें तो एक किलो के दो मासेस पर जो force लग रहा होगा वो 10 to the power minus 11 की order का लग रहा होगा कि इसकी अगर इसके बारे में अगर लिखा जाए तो एक पॉइंट यह आ रहा है वी कि इस नून फोर्स है लेकिन अब यह nature के अंदर contradiction होते हैं नेचर जो होता है अजीब करता है कहने को गड़ित कहता है यह सबसे कमजूर फोर्स है लेकिन आप जड़ा सोचें कि दुनिया के अंदर जो भी हैविएस्ट मोशन हो रहे हैं प्लानेट्स चल रहे हैं गलक्सी चल रहे हैं सूरत चल रहा है चांद सितारे सब चल रहा है जो बड़े से बड़े मोशन हो सकते हैं वो सब इसी पोर्स के करण हो रहे हैं यह जो gravitational force है, सारे के सारे दुनिया के अंदर जो सबसे बड़े से बड़े motion हो रहे हैं, ऐसा नहीं है, आपने कभी सुना होगा कि एक star था, दूसरे star के चारोर चक्कर लगा रहा था, चार्ज के करण, electrical force के करण, यह आपने हमेशा सुना होगा कि gravity के करण यह चलते हैं, तो कह रहने कोई दुनिया का सबसे कमज़र force है, लेकिन सच में, यह longest range force है, होता क्या है, इश्वर ने G की value को बहुत कम कर दिया, लेकिन M1, M2 की value को बहुत अधिक बढ़ा दिया, जी तो बहुत ज़्यादा कम कर दिया, लेकिन अब धरती का मास जो है, वो 10 to the power 24 के order का है, तो 10 to सबसे कमज़र force है, लेकिन यह दुनिया का सबसे लंबी range का force है, दुनिया के इस छोड से, उस छोड तक जो force काम कर रहा है, वो यही वाला force है, it is the longest range force, यह में लिख दे रहा हूँ, it is the longest range force, सबसे लंबी दूरी तक का force है, इससे ज्यादा दूर तक किसी force का कोई असर नहीं होता, और यह medium-medium पर डिपेंड नहीं करता है, बीच में कुछ भी medium हो, दो तारे, तारों के बीच में हजारों तारे होंगे, लेकिन वो दोनों एक दूसरे पर वैसे ही force लगाएंगे, तो यह medium पर डिपेंड नहीं करता है, it does not depends upon the medium, और इसमें बड़ी इंट्रेस्टिंग से आती है, यह जो मतलब आजकल जो तीशी जो लोग होते हैं, यह लोग, देखो यह तो सची बात है, यह तो आप भी मानोंगे, कि दुनिया में जो कुछ हो रहा है, वो force के कारण ही हो रह force अगर हटा दिया जाए, ठीक है, तो दुनिया में कुछ भी कोई भी event नहीं होगा, हम नहीं होगे, तुमने में कुछ भी नहीं होगा, जो कुछ आज के present form में देख रहा है, उस सब की वज़े force है, तो gravitational force यह जो जोतिश होता है, वो बताता है ना कि आपका mangal जो है, भारी अच्छा विचार का मतलब कि जो जोतिश विद्या है, उसको justify किया जाता है, justify किस तरह से लोग करते हैं, जैसे माल लिए कि मैं हूँ, तो मेरे उपर कुछ ना कुछ force तो मेरे उपर मून भी लगा रहा होगा, कुछ ना कुछ force मेरे उपर Jupiter लगा रहा होगा, कुछ sun लगा तो जो बाकत्स के पानी को अपनी तरफ खीच लिता है तो जो जो कितना होता है कैसे होता है और अंगोटी से से कटेगा कि नहीं कटेगा यह समय नहीं जानता हूं लेकिन ग्रहों का उप ग्रहों का और जो सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हैं उनका हमारे जीवन पे असर होता है मतलब यह बिलकुल एक नम सही घड़ा है और सारी दुरियां दे रखी और पूझा यह गया है कि बनदब क्यवार्टकर करें ने अब बच्चे का मां के मां जुब पर लगाएगी वह बिद रखाए को जोपितर लगा रहा हूं उससे मां कासर होगा भी जुपिटर से ज़्यादा तो केहने का मेरा मतलब यह है कि जो फोर्स होते हैं वह कि हमारी डे-टु-डे-लाइफ को हर फोर्स तो यह अगया तो जैसे पहले ग्राइचनल पोर्स हो गया ग्रेविटेशनल पॉर्स हो गया जीचाहे बारे में वह बहुत डिटे scorड में आगे पड़ेगे जब डिशन चैक्टर आएगा अभी तो बेसिक बेसिक हार फोर्स के बारे दद्दस मेंट पांच मेंट बात करेंगे दूसरा जो फोर्स आता है यह एलेक्ट्रमागनेटिक फोर्स आता है मैंने आपको बताए ट्वेल्थ के दंदर यह 70% जो है वो इसके बारे में पर समोग एक जानकारी लेंगे और जानकारी लेकर के आले बढ़ जाएंगे बहुत आतने की मनुक्र कौने समस्वी यह प्रत रहें कि मैं बता देता हूं की tuh क्या है येक्च्टरिक फिल्ड इंपनाग्न एक फिल्ड जो नेसं मैंपनाग्नेटिक फिल्ड है । इसके बारे में जैसे ग्रेटेशनल फोर्स मास की वज़े से होता है तो electromagnetic force होता है और charge की property की वज़े से होता है तो इसके बारे में मैं यह लिख दे रहा हूँ It is due to the It is due to the property of charge Charge की property की वज़े से होता है और इसके बारे में चुकि बहुत बात करनी है तो सिर्फ हम basic बात करके यहां से निकल जाते हैं Mechanics के अंदर तीन forces मिल लिए आता है Tension, Normal, Friction Interesting बात यह है कि Tension force या Normal force या Friction force ये तीन के तीनों force जोते हैं वो Electromagnetic होते है Tension जो आता है वो Bond के कारण आता है जो Bond होता है किसी भी दो atoms के बीच में जो Bond बनता है उसके करण Tension आता है Normal भी उसी Bond के कारण आता है Friction जो है वो भी Bonding और Interlocking की वजह से आता है Tension, Normal, Friction एक्शुल में ये तीनों force जोते हैं वो Electromagnetic होते हैं बड़ी इंट्रेस्टिंग सी बात है जब हम Tension, Normal, Friction पढ़ेंगे तो और इस बारे में बात करेंगे फिलाल अभी मैं नोट डाल के लिए देता हूँ Tension Force Tension Force Normal Force Tension Force, Normal Force and Friction Force Tension Force, Normal Force and Friction Force are all Tension Force, Normal Force and Friction Force are all Electromagnetic Tension Force, Normal Force and Friction Force are all electromagnetic nature अज़र मेकनिक्स के अंदर जो भी हम पढ़ते हैं न Tension, Normal, Friction अभी और चर्चा करेंगे Tension, Normal, Friction की Tension Force, Normal Force, Friction Force Medium Range होता है It is a Medium Range Force, यह भी इसके एक खास बात है It is a Medium Range Force It is a Medium Range Force, यह एक मीडियम रेंज का फोर्स होता है Medium मतलब बहुत ज़्यादा दूर तक इसका अफर नहीं होता है थोड़ा बहुत दस बाच मीटर, दो मीटर, एक सेमी, दस सेमी, इस टाइप का यह फोर्स होता है तो यह Electromagnetic Force हो गया अब उसके बाद इसके अंदर जो आता है, वह आता है Nuclear Force Nuclear Force Nuclear Force भी कहते हैं, कई बार इसको Strong Nuclear Force भी कहते हैं वैसे किताबों में, NCRT में तो आपको Nuclear Force मिलेगा लेकिन इसको Strong Nuclear Force भी कहते हैं यह इस फोर्स की सबसे खास बात ही होती कि नेचर का सबसे Strong Force होता है दुनिया का सबसे ताकतवर Force होता ही है दुनिया में इससे जज़े ताकतवर कोई Force होता नहीं है आता क्यों है, पहले मैं इसकी बज़े बता दूँ आपको इसके बारे में बहुत डिटेल में चर्चा होगी तो नुकलियस के अंदर बहुत सारे नुकलियांस होते है प्रोटान होंगे और नेट्रोन होंगे यह जितने भी प्रोटान होते हैं यह सारे प्रोटान एक दूसरे को रिपल करते हैं और जब यह प्रोटान एक दूसरे को रिपल करते हैं तो चुकि nucleus का order जो होता है वो इस order का होता है 10 to the power minus 15 meter का वह छोटा होता है nucleus तो अब proton तो nucleus 10 to the power minus 15 के order का है तो protonों के बीच की दूरी बहुत कम होती है बहुत कम होती है तो यह proton एक दूसरे पे extremely large forces apply करते हैं q1 q2 upon r2 से दिखा जाता है तो यह दूसरे पे बहुत ही बहुत ज़्यादा force लगाते हैं और यह proton एक दूसरे को इतना तेजी से repel करते हैं कि अगर इनके repulsion को balance ना किया जाये तो nucleus एक धमाके के साथ फट जाएगा और खतम हो जाएगा मतलब यह जो proton होते हैं वो एक दूसरे पे बहुत ही strong columbic repulsion apply करते हैं strong electromagnetic force या columbic repulsion हम लोग कहते हैं वो apply करते हैं लेकिन nucleus stable होता है stable होता है इसका मतलब क्या है कि उससे भी ताकत वर कोई एक force होता है जो इन मतलब जो proton हों के फोर्स है उसको balance करता है वे दो आदमी को balance करने वाला पोस्त उससे भी ज़्यादा थाकत वर होगा तो इसका इसकी वज़य क्या है जो nucleus के नदर protons होते हैं यह proton एक दूसरे के वर बहुत ही तगड़ा कुलम्बिक रिपल्शन एपलाई करते हैं उस कुलम्बिक रिपल्शन को balance करने के लिए nuclear force आता है ठीक है तो अब हम इस बारे में बात करेंगे मैं लिख दे रहा हूं the protons inside the nucleus the protons inside the nucleus nucleus apply large repulsion repulsion on each other the protons inside the nucleus apply large repulsion on each other to balance this repulsion to balance this repulsion nuclear forces to balance this repulsion nuclear forces comes into play to balance this repulsion nuclear forces comes into play ठीक है इसी repulsion को balance करने के लिए nuclear forces आते हैं और यह जो nucleus होते हैं अब इस कारे में बहुत बात हम नहीं कर रहे हैं हम सिर्फ आपको Newton's law के context में बता रहे हैं कि यह जो nuclear forces होते हैं नेचर के strongest known force होता ही है ठीक है लिखे मैं इसको note कर देता हूँ it is the strongest it is the strongest known force of nature यह प्रकृति का सबसे ताकतवर force है strongest known force of nature दुनिया का सबसे ताकतवर force है यह लगता सिर्फ नुकलियोनों के बीच में neutron proton के अंदर ही लगता है nucleus के बाहर इसका असर नहीं होता है तो अगर यह nucleus के अंदर अंदर ही लगता है तो इसका range बहुत कम हो गया बहुत कम दूरी तक है तो हम लोग इसको short range force केते हैं it is a short range force यह भी note कर रहा हूँ है it is a short range force बड़ा मचिदार force होता है यह जब लोग पढ़ेंगे तो यह neutron neutron पे लगाएगा proton neutron पे लगाएगा proton proton पे लगाएगा कभी attractive हो जाता है बढ़ी interesting बात है इसके बारे में जो हम लोग आगे करेंगे अभी पहलाल अपने काम की बात करते हैं यह short range force है प्रकृति का सबसे ताकतवर force है दुनिया में इससे ताकतवर कोई force आया नहीं है ठीक है और यह बस nucleus की boundary के अंदर-अंदर लगता है तो nucleus की boundary के अंदर-अंदर इसका असर रहता है तो हम लोग इसको short range force के नाम से जानते है और यह nature का सबसे ताकतवर force है ठीक है इसे हम लोग nuclear force करते है आता क्यों है प्रोटानों का repulsion जो होता उसको balance करने के लिए आता है प्रोटान जब एक दूसरे को repel करते हैं तो उस repulsion को balance करने के लिए आता है यह आपका electromagnetic force हो गया उसके बाद इसके अंदर एक और छोटा सा force है चोटा सा मतलब एक और चोथा force है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे तब तक आप इसे note करें मैं इसको raise कर देता हूँ थोड़ा यह चौक अच्छे से मटा देता हूँ जिससे mood clear हो जाए कपड़ इस अच्छा बिटता है तो यह तो आपका nuclear force हो गया और चोथा जो force था यह था वीक nuclear force जो है और और बड़ा कलाकार है जैसे nuclear force नुक्लेश के अंदर अंदर लगता था तो वीक नुक्लियर पोस होता है बस नूक्लियों के अंदर अंदर लगता है नहीं प्रोटान और नुक्लियों इसके बारे में बहुत कम जानकारी अवलेबल है, तो यह जो weak nuclear force होता है, वो neutron और proton के अंदर अंदर लगता है, मतलब neutron और proton के अंदर ही लगेगा, तो यह very short range force होता है, ठीक है, इसके बारे में लिख लेते हैं, it is a very short range force, it is a very short range force, it acts, only only within a nucleon, ठीक है, it is a very short range force, it acts only within a nucleon, nucleon के अंदर ही लगता है, neutron के अंदर अंदर रहेगा, यह proton के अंदर अंदर रहेगा, जब भी कभी बीटा डिके होता है, बीटा प्लस डिके या बीटा माइनस डिके, modern physics के अंदर आएगा, तब इन forces का involvement होता है, तो खर वो उस समय पढ़ेंगे, जब हम modern physics पढ़ेंगे, फिलाल एक इसके अंदर बात या आती ही, कि चारो forces का order क्या होता है, तो सबसे ज़्यादा है strong होता है nuclear force, फिर उसके बाद आता है electromagnetic force, फिर उसके बाद आता है weak nuclear force, और सबसे कमजूर वेचारा gravitational force होता है, कहने को सबसे कमजूर होता है, लेकिन अगर आप गड़ित के साब से देखेंगे, तो कमजूर है, वैसे ही nuclear gravitational force, उतना कमजूर नहीं होता, दुनिया के अंदर बहुत सारे forces यह हैं, वो इसमें involved होते हैं,